तो welcome है दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं झारखंड होमगार्ड में जितने भी ज़िलों में एग्जाम होने वाले हैं उन सभी का शेड्यूल्ड, ठीक है। और आपको ये सारी चीज़ें बताऊंगे कि क्वेश्चन कहाँ से आएगा, कहाँ से पढ़ना है, और आपको कोई भी कोर्स ख़रीदने का ज़रूरत नहीं है अगर आप ये स्टेप्स फॉलो करेंगे तो, ठीक है। क्योंकि जितने भी क्वेश्चन आते हैं वो सभी यहीं से सेट होते हैं, ठीक है। अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन कहाँ से सेट किए जाते हैं, ये जानेंगे, क्योंकि जहाँ से क्वेश्चन सेट किया जाएगा वहीं से अगर आप पढ़ लीजिएगा तो सभी क्वेश्चन लगभग लगभग मैच कर जाएगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट की गारंटी नहीं दूंगा। अब देख लेते हैं, और मैं यहाँ पे कोई कोर्स बेचने नहीं आया हूँ, मैं जो भी दूंगा फ्री में दूंगा, ठीक है, free of cost. Jharkhand home guard परीक्षा 2024 और अभी तक चार ज़िलों में एग्ज़ाम हो चुका है, उसी के आधार पे मैं बताने जा रहा हूँ। सभी ज़िलों के लिए ये रूल फॉलो होगा। देखिए, RAMGARH जिला का एग्ज़ाम सबसे डिफरेंट हुआ है क्योंकि वहाँ पे जो है सेंट्रल जीके तक पूछा गया था, ठीक है। और RAMGARH जिला के क्वेश्चन बहुत कम आए थे, जबकि मैथ भी पूछ दिया गया था RAMGARH जिला में। बाकी तीन गो जिला में एग्जाम हो चुका है, GUMLA, SIMDEGA, GIRIDIH. इन तीनों जिला में मैथ नहीं आया है और आपका सेंट्रल जीके बहुत कम आया है। मैक्सिमम जीके जो आए हैं वो आपका उस ज़िले से आए हैं, ठीक है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन कहाँ से आएगा। मैं टोटल छः वीडियो या सात वीडियो दूंगा होमगार्ड के ऊपर, टोटल कंप्लीट हो जाएगा आपका सिलेबस, ठीक है। देखिए, तो टोटल क्वेश्चन आपका फिफ्टी रहेगा, पचास क्वेश्चन सभी जिला के लिए। टाइमिंग रहेगा दो घंटा यानी कि एक सौ बीस मिनट, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, मतलब अगर आप गलत करते हैं प्रश्न का आंसर तो आपको कोई भी अंक नहीं काटा जाएगा, ठीक है। अब देख लेते हैं तो क्वेश्चन कहाँ से आता है। देखिए, ये जो पचास क्वेश्चन आते हैं इसमें आपके ज़िले के बारे में जानकारी रहेगा, मतलब आपके ज़िले से क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। तो आपको ज़िले के बारे में जानकारी लेना है किताब से और इंटरनेट से। कहाँ से पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, सब बताऊंगा, ठीक है, किताब और इंटरनेट। नेक्स्ट है हमारा दूसरा इम्पोर्टेंट टॉपिक, अपने राज्य के बारे में जानकारी, ठीक है। अपने मतलब अपने राज्य के बारे में जीके जानना होगा किताब से और इंटरनेट से, ठीक है। तीसरा है आपका विभिन्न जिला में जो पूछा गया क्वेश्चन पेपर है उसको आपको स्टडी करना होगा, ठीक है। तो ये तीन टॉपिक आपको स्टडी करने होंगे। अब बात कर लेते हैं तो इंटरनेट से जो आपको पढ़ना है उसमें आपको सहायता लेना है किसका, तो इंटरनेट से पढ़ने के लिए आपको सहायता लेना है विकीपीडिया और ऑफिशियल वेबसाइट्स का, ठीक है। विकीपीडिया और ऑफिशियल वेबसाइट्स का, और ऑफिशियल वेबसाइट और विकीपीडिया में कैसे पढ़िएगा वो हम लोग इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है।
तो चलिए आज हम लोग जान लेते हैं विकिपीडिया के बारे में, नेक्स्ट डे जानेंगे हम लोग वेबसाइट के बारे में, और फिर हम लोग ज़िला के बारे में। देखिए पहला मैं बताऊंगा आपको ऑनलाइन पढ़ने कैसे पढ़ना है, आपको कहाँ से निकालने हैं डाटा, ठीक है, ऑनलाइन। दूसरा मैं आपको और एक वीडियो दूंगा जिसके ऊपर मैं सभी ज़िला का जीके रहेगा, सभी ज़िला का जीके, ठीक है, एक नोट्स में, ठीक। तीसरा आपको एक वीडियो दूंगा जिसमें झारखंड राज्य के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेंगे ऑल ओवर में, विविध, ठीक है, मिक्स क्वेश्चन रहेगा झारखंड जीके का। चौथा टॉपिक दूंगा जिसमें झारखंड से रिलेटेड पॉपुलेशन से, सेंसस से क्वेश्चन रहेंगे, जो क्योंकि आपका जनगणना से क्वेश्चन आता है, ठीक है। पांचवा दूंगा जिसमें आपका ज्योग्राफी से क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। और छठा जो वीडियो दूंगा वह आप रहेगा मिसलेनियस विविध, ठीक है। तो ये छः टॉपिक दूंगा, यहाँ से आपके क्वेश्चन लगभग लगभग मैच कर जाएंगे सभी। अगर आप इतना टॉपिक कंप्लीट कर लेते हैं तो 80% क्वेश्चन आपका यहीं से रहेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं कहाँ से कहाँ से पढ़ना है। देखिए अब मैं आपको लैपटॉप की ओर लेके जाने वाला हूँ, ठीक है। तो आप लोग कॉपी पेन अगर सामने में होगा तो नोट करते चलिएगा, ठीक है। और मैं ज़्यादा फेस वगैरह दिखाने का मन नहीं करता, क्या दिखाऊं, काम से काम रखिए यार, ठीक है। क्योंकि विलियम शेक्सपियर ने बोला भी है कि व्यक्ति की पहचान उसके काम से होती है, नाम में क्या रखा है, ठीक है, या फिर चेहरे में क्या रखा है। चलिए देखते हैं और लैपटॉप में चलते हैं और हम लोग सीखेंगे। कॉपी पेन हो तो नोट करते चलिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले सबको अपना अपना गूगल ऑन कर लीजिएगा, ठीक है, क्रोम ब्राउज़र का। उसके बाद क्या करना है चलिए देखते हैं, आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाते हैं, ठीक है। अब चलिए देखते हैं कैसे आपको जानना है, ठीक है। तो सबसे पहले गूगल में कोई भी ज़िला का नाम आपको सर्च करना है, ठीक है। पहले हम लोग जानेंगे इंटरनेट के तरीका, कैसे आपको जानना है लेटेस्ट जानकारी। तो जैसे मैं RANCHI ज़िला से सर्च कर लेता हूँ, तो RANCHI इस तरह से अपने बारे में सर्च कर लीजिएगा, ज़िला, ठीक है। हिंदी में ही लिखिएगा तो आपका हिंदी में ही आएगा, डिस्ट्रिक्ट लिखिएगा तो इंग्लिश में आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो गया, जैसे RANCHI ज़िला हमारा सर्च हो गया। अब आपको क्या करना है, इसको थोड़ा सा ऊपर उठाना है, ठीक है। ऊपर उठाइएगा तो पहले ही तो आपको दिखा देगा, जैसे हुंडरू फॉल है, जगन्नाथ मंदिर है, टैंगोर हिल है इसमें, ठीक है। फिर आपका पहाड़ी मंदिर है, पतरातू वैली, RANCHI लेक, माँ देवरी मंदिर, ये सभी आप इसको भी देख लीजिएगा कि कौन कौन उस ज़िले में फेमस फेमस प्लेस है, ठीक है। इस तरह से आप लोग देख ले सकते हैं। पहला चीज़ हो गया। दूसरा चीज़ जो सबसे इम्पोर्टेंट है, आपको इसको थोड़ा सा ऊपर उठाना है और ज़िले के वेबसाइट पे आ जाना है। देखिए सब ज़िला का इस तरह से लिखा होगा, ज़िला का नाम और झारखंड सरकार इस तरह से लिखा रहेगा, ठीक है।
इस पर क्लिक कीजिएगा। तो जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे आपके सामने कुछ इस तरह से इसका पेज ओपन हो जाएगा। अब सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपके ज़िला के बारे में लिखा रहेगा डिटेल में, जो भी आप ज़िला रहेंगे, सपोज that BOKARO है, चाहे जो भी जिस ज़िला से हैं, धनबाद हैं, ठीक है, तो उस ज़िला के बारे में यहाँ पे डिटेल में लिखा रहेगा आपके ज़िला के बारे में, ठीक है। इसको पढ़ लेना है और यहाँ से आपको नोट बनाना है। जैसे यहाँ पे पहला है अठारह ब्लॉक, ये एक क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तीन सौ पाँच पंचायत, ये दूसरा क्वेश्चन हो गया, ठीक है। फिर RANCHI अनुमंडल के तहत चौदह ब्लॉक और बुंडू अनुमंडल के तहत चार ब्लॉक, ये आपका क्वेश्चन बन रहा है। इसी तरह से क्वेश्चन बनेगा। भारत राज्य की राजधानी RANCHI है, ठीक है। भारत राज्य झारखंड की राजधानी RANCHI है, सॉरी, ठीक है। तो <laughs> मैं भी बोला यार कहाँ गलती पढ़ दिया, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जानना इस तरह से पड़ेगा। जलवायु इन सब के बारे में, जलप्रपातों को शहर कहा जाता है। तो यहाँ से आपका जीके मिलेगा, पहला जीके। दूसरा जीके आपको क्या मिलेगा, ये वाला, जो भी आपके ज़िले के डीसी होंगे, ठीक है, डेप्यूटी कमिश्नर जिसको हिंदी में उपायुक्त बोला जाता है, वो उनका यहाँ पे नाम होगा। पूछ लेगा कि आपके ज़िले के उपायुक्त कौन है, तो इनका नाम लिखना पड़ेगा, ठीक है, टिक लगाना पड़ेगा वहाँ पे एग्जाम में। यहाँ पे इतना जीके हो गया। उसके बाद थोड़ा सा ऊपर उठाइएगा तो यहाँ पे आपको डिटेल में देखने को मिलेगा पंचायत, सॉरी प्रखंड, गांव, ठीक है, कितना पुलिस स्टेशन है वो जानकारी यहाँ से मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो इसके बारे में और डिटेल में जानकारी जानना होगा तो इस पर क्लिक कर दीजिए। इस प्रखंड में सब एकदम निकल जाएगा, कौन कौन बीडीओ है, कौन सीओ है, ठीक है। जैसे क्लिक कर दिए तो देखिए यहाँ पे आपका प्रखंड का नाम आ जाएगा, अनुमंडल का नाम आएगा सबसे पहले, फिर प्रखंड का नाम आएगा, जैसे अनगढ़ा प्रखंड है, ठीक है। क्रमांक संख्या इनका तीन है, अनुमंडल का नाम RANCHI है, प्रखंड का नाम बेड़ो है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसी तरह से सब प्रखंड का देख सकते हैं, ठीक है, कौन सा किस प्रखंड में है, और इस तरह से आपका खुल गया। तो ये आप अपना जिला के बारे में पहला जानकारी, ठीक है। दूसरा आपको जानकारी और भी लेना है, और और जानकारी लेने के लिए जैसे यहाँ पे लिखा होगा आपका जनसंख्या वगैरह जिला का, इसको थोड़ा सा ऊपर उठाते हैं, कहाँ गया यार, हाँ यहाँ पे देखिए जितना है ना इस वेबसाइट से जितनी भी चीज़ें हैं, कितना बैंक है तो बारह गो बैंक है, ठीक है। गैर सरकारी संगठन इसमें एको गो नहीं है, अस्पताल उन्नीस गो है RANCHI जिला में, विश्वविद्यालय बारह गो है, नगर पालिका दो गो है, बिजली ठीक है तीन गो है, बिजली स्टेशन, स्कूल एक गो है, ठीक है। और ये कैसा स्कूल होगा तो यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा तो पता चल जाएगा, वो भी ऑक्सफोर्ड पब्लिक स्कूल एक गो है, ठीक है। तो इस तरह से अपने ज़िले में जैसे GIRIDIH में पूछ लिया था कि बैंकों की संख्या कितनी है, ठीक है, तो इस तरह से आप लोग यहाँ से पता कर लीजिएगा। आगे देख लेते हैं तो और भी है, जैसे कि जनसंख्या वगैरह यहाँ पे दिया रहेगा, आ, इस ज़िला में नहीं दिया ना, कोई बात नहीं। अब आइएगा यहाँ पे ज़िला के बारे में, ठीक है, सिंपली इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ज़िला के बारे में खुल जाएगा डिटेल में। और जानकारी जानना है तो इसके बारे में, ज़िला के बारे में, अरे भाई इसको दबा रखिएगा, ठीक है, दबा रखिए, प्रेस कर रखिए।
अब देखिए यहाँ पे आपको जानना होगा इतिहास कौन कौन है, जिला का मानचित्र, प्रशासनिक सेटअप। सबसे पहले इतिहास जानना होगा। इस तरह से क्लिक कीजिएगा तो आपके ज़िले का इतिहास पूरा खुल के आ जाएगा। यहाँ से आप अपने ज़िले का इतिहास पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आप अपने ज़िले का हिस्ट्री पढ़ लीजिएगा, ठीक है, कि कहाँ क्या हुआ, कब क्या हुआ, यहाँ से क्वेश्चन आएगा, ठीक है। ज़िले का इतिहास यहाँ से जान लिए। फिर इसको क्लिक कर रखिएगा तो आपको कौन कौन है इसको जानना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दक्षिणी छोटानागपुर प्रमंडल में आता है, इसका मुख्यालय RANCHI में है, उनके उपायुक्त कौन है, कमिश्नर कौन है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको जाननी है और सब कुछ नोट करते जाना है। लगभग मान के चलिए ना कि ये आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं कुल से, ठीक है। जो लोग नोट्स बनाता है वो यहीं से बनता है, जितना बुक्स वगैरह छपता है उन लोग यहीं से छपता है। मैं डायरेक्टली आपको सोर्स बता दे रहा हूँ, ठीक है। अब जिला का मानचित्र देख लीजिएगा, तो यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, आपका जिला का मानचित्र कैसा है, ठीक है। मैप देखिए, शायद आप में से बहुत से लोग नहीं देखे होंगे अपने ज़िला का मानचित्र कभी, तो आप लोग इसको निकाल सकते हैं। इस तरह से इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं अपने मोबाइल में, ठीक है, और देख सकते हैं कि आपका ज़िला कहाँ पे है। इस तरह से आपका डाउनलोड भी हो गया, प्रेस करके रखिएगा ना, दबा कर रखिएगा ना, तो डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। अब झारखंड में स्थिति कहाँ पे है, कैसी है, वो भी देख सकते हैं। फिर ऊपर उठाइएगा तो देख लीजिएगा अनुमंडल, इन सभी को डिटेल में आप लोग पढ़ सकते हैं, समझ गए। तो ये चीज़ हो गई। आगे देखिए तो फिर यहाँ पे एक मिनट क्लिक कीजिएगा तो एक प्रशासनिक सेटअप पे क्लिक कीजिएगा और प्रशासनिक सेटअप आप देख सकते हैं, ठीक है, पढ़ लीजिएगा यहाँ पे। तो इस तरह से आपको जानकारी लेना है। फिर विभाग पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे देखने देखो कौन कौन विभाग है, डी एम टी है, त्रिस्तरीय शिक्षा, पशुपालन, कृषि, स्वास्थ्य, ठीक है, क्षेत्र परिवहन। सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ था ना यहाँ पे इस वेबसाइट में, ये था आपका आपके ज़िले के बारे में, ठीक है, आपका ज़िले के बारे में, ठीक है। तो जितना चीज़ बताया इतना चीज़ आपके लिए इम्पोर्टेंट है, ठीक। अब यहाँ पे और एक चीज़ देखना है आपको, पर्यटन, क्योंकि पर्यटन से क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो सिंपल इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आप लोग पर्यटन के बारे में पढ़ लीजिएगा, कौन कौन सा पर्यटन है आपके ज़िला में, ठीक है, वो यहाँ पे लिखा रहेगा। फिर इस पर क्लिक कीजिएगा थोड़ा सा, तो यहाँ पे है आपका सांस्कृतिक विरासत और पर्यटन स्थल, जनगणना 2011 का डेटा, ठीक है। तो पर्यटन स्थल पे क्लिक कीजिएगा तो आपका ये पर्यटन स्थल खुल जाएगा, सब के बारे में देखिए डिटेल में, ठीक है। रॉक गार्डन, टाइगर हिल कहाँ पे स्थित है, कैसा दिखता है, ठीक है। मैं बता रहा हूँ दोस्तों <laughs> पूरे यूट्यूब में आ, मतलब झारखंड छोटा मोटा ही है, फिर भी जितना भी आदमी झारखंड का डालता होगा इस तरह से आपको कोई नहीं बता पाएगा कि कहाँ से हम लोग डाटा निकालते हैं, ठीक है। वो लोग जो यूट्यूबर लोग या फिर जो बुक वगैरह छपता है उन लोग कहाँ से छपता है डाटा, यहीं से डाटा छपता है, ठीक है, ऑफिशियल वेबसाइट से। और मैं ऑफिशियल वेबसाइट से दिखा रहा हूँ आपको, कोई ये नहीं बताएगा कि मैं कहाँ से पढ़ा रहा हूँ, डायरेक्टली उन लोग पढ़ाना शुरू करता है, ठीक है। और मैं आपको ये बता रहा हूँ कि वो लोग कहाँ से पढ़ाते हैं, ठीक है, ये चीज़ मैं बता रहा हूँ, क्योंकि छिपा के क्या करेंगे यार, सबको सिखाना ही मतलब ज्ञान बांटना ही अच्छा है, ठीक है। मतलब नहीं बताऊंगा कोई सीख लेगा, ये ऐसा भावना मन में रखना ही बुरी विचार है। संस्कृति में देखिए, सांस्कृतिक विरासत में समथिंग इज़ रॉन्ग, अच्छा कोई बात नहीं, फिर हाँ देखिए खुल गया, ठीक है। तो सांस्कृतिक विरासत में आ जाइएगा यहाँ पे। अब आपका एक मिनट, ये इंग्लिश में आ गया था ना, कोई बात नहीं। देखिए फिर इंग्लिश में क्लिक कीजिएगा, मतलब दबाए रखिएगा तभी ये खुलेगा आपका, ठीक है। ये देखिए पहाड़ी मंदिर हो गया, टूरिस्ट प्लेस, इस तरह से आप लोग हिंदी में प्लेस पे क्लिक कर लेना है और आपको जान लेना है। ये इतना चीज़ यहाँ से आपको जानना है, ठीक है। अब इलेक्शन के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं, पॉलिटिकल के बारे में, तो यहाँ पे इलेक्शन के बाद क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे देख लीजिएगा डीईओ पोर्टल, ठीक है। डीईओ पोर्टल खोलिएगा, यहाँ से आपका पूरा नॉलेज हो जाएगा कि क्या कहाँ पे कितने वोटर्स हैं, कौन हमारा एमएलए है, एमपी है, यहाँ पे सब लिखा रहेगा, ठीक है। देखिए तो ये सारी चीज़ें आप लोग यहाँ से पढ़ सकते हैं। मालूम है कि थोड़ा सा मुश्किल तो है, लेकिन हाँ कुछ नया चीज़ मैं सिखा रहा हूँ और आप लोग पढ़ सकते हैं हिंदी में। और अगर फिर भी इंग्लिश हो जाएगा तो हिंदी में आप लोग को करना होगा कैसे, देखिए यहाँ पे आपको तीन डॉट दिखता होगा, थ्री डॉट्स, ठीक है। सिंपल इस पर क्लिक कीजिएगा और आपके सामने नीचे में ट्रांसलेट का एक ऑप्शन आ जाएगा, ये देखिए ट्रांसलेट, ठीक है। सिंपल इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका जो है ये पेज हिंदी में ट्रांसलेट हो जाएगा। देखिए हो गया ना ट्रांसलेट। हाँ, तो इस तरह से आप लोग पढ़ सकते हैं हिंदी में भी, ठीक है। अब आपका ये तो हो गया नोटिस, चुनाव, भर्ती, जो वैकेंसीज आती है यहीं पे आता है। भर्ती पे क्लिक कीजिएगा तो वैकेंसीज का पता चलेगा। विभाग कौन कौन सा विभाग है आपके ज़िले में वो आपको पता चल जाएगा। ग्रामीण विभाग, पशुपालन, शिक्षा, कृषि, पंचायत, स्वास्थ्य, ठीक है। ये तो हो गया। अब मैं डाटा बता दे रहा हूँ डायरेक्टली कि आपको कहाँ से वेबसाइट बनता है, कहाँ से ये लोग खोजते हैं। अब इस पर जनगणना 2011 को पढ़ लीजिए क्योंकि ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। यहाँ पे क्लिक कीजिएगा सिंपली इस तरह से और जनगणना 2011 का डाटा निकाल लीजिएगा, जनगणना 2011, ठीक है। सिंपल इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपका जनगणना 2011 का डेटा आ जाएगा, ठीक है। कि टोटल जनगणना कितना है, इस ये पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिएगा इस तरह से, ठीक है। इस तरह से पीडीएफ आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा और यहाँ पे पढ़ लीजिएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों मैं सच बता रहा हूँ, रियलिटी ऐसा आपको कोई नोट्स अभी तक नहीं दिया होगा और आप भी रियलाइज़ करते होंगे, ठीक है। देखिए ये मैप शहीद, और यही लोग बोलेगा कि नहीं हम इतना पैसा लेंगे, चार सौ पाँच सौ पे कीजिए आपको अच्छा सिलेबस मिलेगा। अरे भाई फ्री में दो ना यार, <laughs> ठीक है। पढ़ने का पैसा लीजिएगा जी, आए पर शिक्षा पे व्यापार नहीं बनाना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी। अब कुछ लोग कर देता है, ये तो इंग्लिश में है, कोई बात नहीं, इसको आप लोग हिंदी में कर लीजिएगा ट्रांसलेट, ठीक है।
तो एक्नॉलेजमेंट है और कितना आंकड़ा है, डाटा है, ठीक है, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है इस तरह से। वैसे इतना बड़ा पेज तो नहीं पढ़ पाइएगा, जो मेन मेन चीज़ें हैं वो सब चीज़ें आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। या फिर पर्यटन में आकर के भी आप यहाँ पे जो टूरिस्ट है, एक मिनट, टूरिज्म, ठीक है, ये पर्यटन हो गया। ए भाई रुको ना यार, पहुँचने के लिए ये नोटिस इम्पोर्टेंट और कुछ चीज़ें बचता तो देख लेते हैं। विभाग, शिक्षा, स्कूल, कृषि, पंचायती राज, आय, क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकरण, निर्देशिका, तो यहाँ पे आपदा प्रबंधन, सार्वजनिक उपयोगिता, आपदा प्रबंधन। चलिए ये इतने ही चीज़ें इंपॉर्टेंट थे, तो आप लोग इस तरह से अपने ज़िला के बारे में एकदम चप्पा चप्पा छान के यहाँ से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। दूसरा चीज़ बता रहा हूँ जहाँ पे आपको सब कुछ ये बनाया बनाया हुआ मिलेगा। दूसरा है अपना ज़िला के नाम लिखिएगा। सपोज दैट आप मैं लिखता हूँ BOKARO, ठीक है, BOKARO, और लिख दीजिएगा विकीपीडिया, चाहे RANCHI विकीपीडिया, ठीक है, ऐसा लिखिएगा, RANCHI डिस्ट या जिला विकीपीडिया, डिस्ट में लिखिए चाहे जिला लिखिए, एक ही बात है, ठीक है। डिस्ट विकीपीडिया, विकीपीडिया इन हिंदी, ठीक है, अगर इंग्लिश में लिखना है तो इन इंग्लिश, ठीक है। इस तरह से आपको सर्च करना है और ये आपका जो BOKARO ज़िला आ जाएगा, आपका RANCHI ज़िला, जो भी ज़िला है, धनबाद, ठीक है, DEOGHAR, जो भी ज़िला है, आप उस ज़िले के बारे में जानकारी ले सकते हैं। ये आपका हिंदी में हो जाएगा और इसको यहाँ से पढ़ लीजिएगा कहाँ पे क्या है, कितना जनसंख्या है। देखिए अब आपका पूरा यहाँ से दिखेगा किस देश में आता है, तो भारत देश में। राज्य कौन सा है, तो झारखंड है, ठीक है। ये विभाजन यानी कि जो, जो हमको प्रमंडल बोलते हैं, झारखंड में पांच प्रमंडल है, ठीक है। तो किस प्रमंडल में आता है, उत्तरी छोटा नागपुर। अगर कोई LATEHar साइड में होंगे तो लिखा रहेगा PALAMU, अगर कोई पूर्वी सिंहभूम साइड में होंगे तो लिखा रहेगा कोल्हान, ठीक है। अगर कोई DEOGHAR साइड में होंगे तो लिखा रहेगा संथाल परगना। सबका अपना अपना है। तहसील, तहसील क्या होता है, तो तहसील मतलब होता है आपका थाना, ठीक है। आठ गो है इसमें। फिर लोकसभा मतलब नौ गो है, तो यहाँ पे आठ दिया गया है, ठीक है। और एक मिनट मैं किसका देख रहा हूँ यार, धनबाद का देख रहा हूँ, हाँ नहीं BOKARO का देख रहा हूँ, ठीक है। अपना अपना चेक कर लीजिएगा इस तरह से। धनबाद लोकसभा निर्वाचित क्षेत्र, ठीक है। एमपी कौन है, तो देखिए ढुलू महतो यहाँ पे लिखा गया है। जनसंख्या कितना है, जनसंख्या घनत्व कितना है, और ये आपका डाटा यहाँ पे पूरा दिया रहेगा, ठीक है। इसको पढ़ लेना है, इतना सारी चीज़ें आपको पढ़नी है, ठीक। ये तो हो गया आपको खुद से तैयार करना है, मैं तो सबसे कठिन काम ये आपको दे दिया, लेकिन अगर आपको इतना कर लेते हैं तो बहुत अच्छा है। कहाँ पे कितना रेलवे स्टेशन है, सच बता रहा हूँ दोस्तों, इतना कोई आपको अच्छे से मेहनत नहीं करवाएगा जितना आप खुद पढ़ सकते हैं, ठीक है ना। तो ना मैं आपको उतना अच्छे से मेहनत करवा पाऊँगा ना कोई और, ठीक है ना, कोर्स खरीद के जितना आप खुद से कर सकते हैं, जहाँ से लोग डाटा निकालता है वो मैं आपको बता दिया। अब विकीपीडिया पढ़ना है और ऑफिशियल वेबसाइट, ये हो गया। सेकेंड डे मैं एक वीडियो लाऊंगा जिसके सभी जिला का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, लगभग पंद्रह से बीस क्वेश्चन, ठीक है, पंद्रह से बीस क्वेश्चन रहेगा और यहाँ का जो डाटा था उससे अलग डाटा रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया पंद्रह से बीस क्वेश्चन सभी जिला का, चौबीसों जिला का लाऊंगा, ठीक है। और उसके बाद और एक वीडियो लाऊंगा जहाँ पे jharkhand gk का क्वेश्चन रहेगा, लगभग एक सौ पचास क्वेश्चन jharkhand gk only important. फिर आपका झारखंड जनसंख्या से क्वेश्चन रहेगा ओनली इम्पोर्टेंट, झारखंड राज्य व्यवस्था और आपका झारखंड जियोग्राफी। बस इतना ही करना है, ठीक है। इतना क्वेश्चन आप लोग कर लीजिएगा फ्री में, मैं पीडीएफ के साथ प्रोवाइड कर लूँगा। फिलहाल तो इसका पीडीएफ नहीं दे पाऊँगा क्योंकि इसका कोई पीडीएफ बनेगा नहीं अच्छा से, ठीक है। आई होप कि आपको ये सारी चीज़ें जानकारी कुछ नया सीखने को मिला होगा इस वीडियो में, ठीक है, जो शायद आप फर्स्ट टाइम सीखे होंगे और आप में से पाँच परसेंट लोग ऐसे होंगे जो पहले से ही जानते होंगे इसके बारे में, ठीक है। लेकिन नाइन्टी फाइव परसेंट लोग ऐसे हैं जो कि इस ऑफिशियल वेबसाइट के बारे में और यहाँ तक कि आपका विकीपीडिया में कैसे अपने ज़िला के बारे में जानकारी प्राप्त करें ये नहीं जानते होंगे, ठीक है। तो नया सीखे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, बाकी आपकी मर्जी। जोहार, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video, bye bye, take care, ठीक है, बाय।